Hello everyone, इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा अपना Gold और silver स्टैक, और उसी के साथ साथ मैं अपना फर्स्ट गिव अवे भी अनाउंस कर रहा हूं। सो वीडियो को देखते रहें और डिटेल्स के लिए। सबसे पहले मैं अपना ये पाउच खोलूंगा। इसमें मेरे फेवरेट आइटम्स हैं सारे silver के। तो हमने स्टार्ट किया MMTC pump का 50 ग्राम silver बार, यह है लोटस डिज़ाइन, और इसमें देख सकते हैं इसमें सीरियल नंबर भी दिया गया है और ये 999 प्योरिटी का है। उसके बाद आता है MMTC pump का ही 20 ग्राम का लोटस वाला बार, और इसमें भी सीरियल नंबर, बार और सर्टिफिकेट में दिया गया है। ये थोड़े प्रीमियम है, मतलब इनका कॉस्ट जो है बाकी silver वालों से थोड़ा ज़्यादा है, बट ये काफ़ी रेप्यूटेड कंपनी है MMTC भी, और पाम्प जो है स्विट्ज़रलैंड की। नेक्स्ट है BRPL का 50 ग्राम बार, जो 999 का है, जैसे MMTC pump. ये उसका सर्टिफिकेट ऑफ ऑथेंटिसिटी। ये है मेरा RSBL का 100 ग्राम बार, इसकी थिकनेस भी अच्छी है। Certificate of authenticity 999, 100 gram fine silver. और जैसे आप देख सकते हैं ये मैंने कॉइन बाज़ार से लिया था, तो उस पर इसका स्टिकर लगा हुआ है। नेक्स्ट है BRPL का ही 999 फाइन silver 100 ग्राम बार, बहुत शाइनी है ये और इसकी पैकिंग भी बहुत अच्छी है। उसके बाद सेम BRPL का वही 100 ग्राम बार, ये मेरा फेवरेट बार है कलेक्शन में। ये 250 ग्राम बार है BRPL का, वही AG 999.0 कहते हैं इसको, मतलब ये 99.90% प्योर है, प्योर silver 250 ग्राम्स।
इसकी थिकनेस भी बहुत अच्छी है, काफ़ी है थिकनेस है, स्मूथ फिनिश है इसकी। ये मैंने इसमें इसलिए रखा हुआ था कि इसको स्क्रैचेस ना पड़ जाएं। मैंने इसको अभी नहीं निकाला इसके प्लास्टिक पील में से। नेक्स्ट है BRPL का ही 50 ग्राम silver नोट। इसमें बहुत अच्छे तरीके से डिज़ाइन करा हुआ है, जैसे 50 रुपीज़ का जो नोट है बिल्कुल सेम, और यहाँ पे वही लिखा हुआ है, I promise to pay the bearer the sum of 50 grams fine silver. Notes में 50 रुपीज़ लिखा हुआ होता है, इसमें 50 ग्राम silver लिखा होता है। तो ये कंपनी का नाम Riddhi Siddhi bullions limited, RSBL। Shiny भी बहुत है, इसमें थोड़ा मैट ग्लॉसी टाइप बीच में डिज़ाइन दिया हुआ है। इसको मैंने अभी खोल के नहीं देखा। ये भी बहुत अच्छा लगता है मुझे, कलेक्शन के लिए भी अच्छा लग रहा है और silver की वैल्यू के लिए भी अच्छा है। एंड इस पाउच में लास्ट है मेरा 100 ग्राम silver नोट। सेम इसका डिज़ाइन भी बिल्कुल 100 रुपीज़ के नोट के करीब है। इसका शाइन भी बहुत अच्छा है। अब मैं बढ़ता हूँ इस प्लास्टिक कवर पे, केस पे, जो है बैंगलोर रिफाइनरी का। इसमें मैंने स्टोर करने के लिए रखा हुआ है, लेकिन इसमें बैंगलोर रिफाइनरी का शायद कुछ भी नहीं है। सबसे पहले है ये जे पर्ल्स का 20 ग्राम silver कॉइन। बहुत ही अच्छा कॉइन है ये। इसमें भी काफ़ी अच्छा डिज़ाइन बनाया हुआ है। इसके जो रिंग है वो स्मूथ नहीं है, कर्व्ड है। काफ़ी अच्छा लुक देता है ये, होल्ड करने में भी अलग लगता है। यहाँ पे लिखा है 999 और शुभ लाभ, श्री स्वास्तिक और ओम। नेक्स्ट है जे पर्ल्स का ही, शायद ये 10 ग्राम कॉइन है।
ये इसका सर्टिफिकेट ऑफ ऑथेंटिसिटी जो कवर में ही था। J pearls GSL silver coin, silver purity 99.99%, silver weight 10 grams। इसमें एक 10 ग्राम्स का है और दूसरा 20 ग्राम्स का। नेक्स्ट है MMTC pump का 50 ग्राम कॉइन। इसको मैं इसके कैप्सूल में से निकाल के दिखाता हूँ आप लोगों को। ये बहुत शाइनी है। इस कॉइन के ये रिंग जो है ये बिल्कुल फ्लैट है, इसमें कोई उबड़ खाबड़ रिजिडनेस नहीं है। बहुत ही अच्छा कॉइन है ये। ये फ्रॉस्ट टाइप है जो बहुत अच्छा तरीके से किया हुआ है। उसके बाद ये नेक्स्ट, ये भी एक MMTC pump का silver कॉइन है, ये 20 ग्राम्स का। जैसे आप देख सकते हैं इनमें सीरियल नंबर नहीं है, तो उससे कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। वो कई कॉइन्स होते हैं जो बिना सीरियल नंबर के होते हैं, वो कंपनीज पे डिपेंड करता है और उनके प्रोडक्ट्स पे। ये मेरा शायद सबसे पहला या दूसरा कॉइन है। ये 1 ग्राम का silver कॉइन है, काफ़ी क्यूट लगता है, छोटा सा। ये हमें गिफ्ट किया गया था काफ़ी साल पहले, लेकिन इसे मैंने अपने कलेक्शन में ही रखा है। ये भी एक silver कॉइन है, यहाँ लिखा होगा 999 बॉम्बे। मैं फोकस करता हूँ, 999 बॉम्बे। ये भी 10 ग्राम्स का कॉइन है। नेक्स्ट एक काफ़ी खास कॉइन है जो कलेक्टेबल भी है, इसमें थोड़ा ये है 1 रुपी इंडिया 1912 का 1 रुपी का सिक्का है ये, और इसमें लिखा हुआ है जॉर्ज फिफ्थ किंग एम्परर। ये मैंने गूगल पे चेक किया तो ये 11.66 ग्राम्स का है और इसकी जो फाइननेस है वो 917 की है। तो 105 साल पुराना कॉइन हो गया ये, अब कलेक्शन के लिए अच्छा है।
उसके बाद है ये 1913 का 1 रुपी कॉइन। ये मेरे दादाजी ने मेरे पापा को दिया था और मेरे पापा ने ये मुझे कलेक्ट करने के लिए दिया हुआ है। 1913, George fifth king emperor. Next है ओम Gold का 10 ग्राम 999 कॉइन। सारे मेरे को silver बहुत पसंद है, इसमें अच्छी डिज़ाइनिंग की हुई है, कलेक्शन के लिए भी अच्छा है और वैल्यू के हिसाब से भी अच्छा है। ये MEHRASONS का 10 ग्राम silver कॉइन है और इस पर हॉलमार्क भी दिया गया है। मैं भी फोकस करता हूँ, ये आप नीचे देख सकते हैं यहाँ पे, ये बहुत छोटा है। 9999 purity silver, weight 10 grams, BIS hallmark. अब मैं आपको गिव अवे की डिटेल्स भी दूंगा। तो ये है jindal bullion के कॉइन्स। जैसे आप देख सकते हैं मेरे यूट्यूब पेज पे थर्ड वीडियो होगा जो जिंदल बुलियंस के बारे में बता रहा था, जिसमें फ्री कॉइन्स मिलते थे रेफ़र करने के लिए। तो ये 10 ग्राम कॉइन्स जो है मैंने रेफ़र और स्कीम से लिया था। मैं किन्हीं भी दो सब्सक्राइबर्स को ये 10 ग्राम कॉइन इंडिया में दूंगा। गिव अवे के रूल्स हैं कि आपको मेरे यूट्यूब पेज को सब्सक्राइब करना है और इस वीडियो पे कमेंट करना है। अगर आप और एंट्रीज चाहते हैं तो आप मुझे ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं @varunkumarracer। और अगर आपको एक बोनस एंट्री चाहिए तो उसके लिए आप मेरे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर सकते हैं @youngmetalstacker। तो जैसे मैं बोल रहा हूँ, ये मैं ये 10 ग्राम और एक ये 10 ग्राम, ये दो गिव अवे करूँगा रैंडमली दो सब्सक्राइबर्स को जब मैं 250 सब्सक्राइबर्स पे पहुँचूँगा। अभी करंटली मैं 185 पे हूँ, पर जब 250 पे पहुँचूँगा तो मैं अनाउंस करूँगा विनर ट्विटर पे, या फिर जिस इंसान ने कमेंट करा होगा इस वीडियो पे उसी पे मैं उसे रिप्लाई करूँगा ताकि मैं उससे आगे डिटेल्स मांगूँ। Good luck. अब मैं नेक्स्ट आपको दिखाऊंगा अपनी Gold की कलेक्शन। मैंने इसे भी एक बैंगलोर रिफाइनरी के बॉक्स में रखा है।
Gold में मैं 999 और 999.9 और 995 ये सब ले चुका हूँ, तो मैं वन बाय वन दिखाऊंगा। ये है मेरा ZAAMOR का ये 1 ग्राम गोल्ड कॉइन, ये 24 कैरेट प्योरिटी का है और ये 995 का है। यहाँ पे हॉलमार्क भी बना हुआ है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट है मेरा MEHRASONS का फाइन गोल्ड 24 कैरेट 995, इसमें भी हॉलमार्क बना हुआ है ऊपर। नेक्स्ट है मेरे RSBL के बार्स, ये हैं 999 24 कैरेट गोल्ड बार्स, 1 ग्राम, ये 2 ग्राम, इसमें लिखा है 1 gram fine gold 24 carat 999। Same इसमें ये 2 ग्राम, 1 ग्राम, 1 ग्राम। ये हॉलमार्क्ड है क्योंकि मैंने शायद ये फ्लिपकार्ट से लिया था। यहाँ पे बहुत ही छोटा लिखा हुआ है। और ये भी 2 ग्राम्स। नेक्स्ट है BRPL का गोल्ड, जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है क्योंकि वो 999.9 प्योरिटी का है, मतलब 999.9 99.99%, तो उसमें 0.01% की इम्प्योरिटी है। बाकी 999 और 995 के हैं जिनमें इम्प्योरिटी थोड़ी ज़्यादा होती है, लेकिन ये ज़्यादा अच्छे लगते हैं मुझे। ये शाइन बहुत करते हैं। 1 ग्राम, आपने मेरे बाकी वीडियोस में भी देखा होगा। 1 ग्राम, ये भी 1 ग्राम। ये सारे मैंने Treasuresouq से ख़रीदा हुआ है, तो आप चेक कर सकते हैं।
1G and ये 2 ग्राम, तो ये 2G। इनके पास 3 ग्राम्स वाला नहीं है, वरना मैं 3G और 4 ग्राम का 4G भी ले लेता, लेकिन 1, 2 एंड ये 5 ग्राम का, इसके पीछे लिखा है सिर्फ एक 5। मेरी कलेक्शन में एक ये 1 ग्राम प्लैटिनम बार भी है जो RSBL का है। ये मैंने अपने मेटल्स की वैरायटी को बढ़ाने के लिए लिया था, इवन दो इसकी प्राइसिंग इतनी अच्छी नहीं है, अप डाउन ज़्यादा नहीं होता, बट ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे। एक तरीके से ये silver का बहुत ही बड़ा प्रीमियम वर्जन है, बट ये silver नहीं है ऑब्वियसली। 1 ग्राम 999। I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा। अगर ये अच्छा लगा प्लीज़ लीव अ लाइक, बहुत हेल्प करता है ये। अब मैं आपको एक बार ये अपने सारा जो स्टैक है Gold, silver और प्लैटिनम का, उसको मैं एक साथ दिखाता हूँ। प्लैटिनम, ये BRPL के 999.9 के Gold बार्स, ZAAMOR, MEHRASONS और ये RSBL के सारे 999 के हैं प्योरिटी के, और मेहरासन और ZAAMOR के हैं 995, और ये दोनों हॉल मार्क्ड हैं। फिर आता है मेरे MMTC pump के बार्स, silver बार्स, ये 20 ग्राम, ये 50 ग्राम, ये BRPL, RSBL, BRPL फिर से, ये 100 ग्राम्स के बार, ये 100 ग्राम्स का 100 रुपये को डिनोट करने वाला नोट। बीच में आप देख सकते हैं jindal bullion के 5 10-10 ग्राम्स के कॉइन्स, जिसमें से 2 कॉइन्स किसी 2 लकी सब्सक्राइबर्स को मिल सकते हैं। ये 50 ग्राम silver नोट, ओम Gold का 10 ग्राम कॉइन, ये है 1913 का 1 रुपी का कॉइन, 10 ग्राम, MMTC pump का 20 gram silver coin, fine silver 999.0, Mehra sons, J pearls, MMTC pump, और ये मेरा सबसे ओल्डेस्ट 1912 का 1 रुपी कॉइन। गिव अवे की डिटेल्स जो होंगी वो डिस्क्रिप्शन में नीचे भी दिए जाएंगी, और मेरी ट्विटर, इंस्टाग्राम सारे लिंक्स जो होंगी वो डिस्क्रिप्शन में भी होंगी। तो गिव अवे एंटर करना बिल्कुल मत भूलना, अपने फ्रेंड्स को भी बताना। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा please leave a like, comment and subscribe for more. Thanks for watching.